ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। Story name is Malang and this story is begin from chapter 240 and guys don't forget to share your reviews and put on your earphones before starting the video for better experience. तो चलिए शुरू करते हैं। सुबह का वक्त, सारंग विला। मृत्युंजय के महक को अपनी तरफ़ खींचने पर अव्यक्त उसे घूरने लगता है। अव्यक्त की घूरती नज़र को खुद पर महसूस कर मृत्युंजय अपनी नीली आँखों से अव्यक्त की नीली आँखों में देखते हुए बोला, क्या देख रहे हो? अव्यक्त अपने हाथ को उठा मुँह खोलते हुए बोला डबडा मृत्युंजय अव्यक्त के मुँह के पास अपने कान को ले जाते हुए बोला, तुम क्या कह रहे हो अभी? मृत्युंजय की बात पर अव्यक्त महक की तरफ़ देखने लगा, जिस पर महक मृत्युंजय के हाथ को पकड़कर बोली, चलिए नाश्ता के लिए। मृत्युंजय महक की बात पर बोला, तुम हमेशा मेरी बातों को इग्नोर करती हो। महक सिर उठाकर मृत्युंजय को देखते हुए बोली, लेकिन जो दूसरों के बारे में नहीं सोचता उसे खुदगर्ज कहते हैं। जिसे सुनकर मृत्युंजय अपना सिर नहीं में हिलाकर बोला, जहाँ पर रिस्पेक्ट ना मिलती हो वहाँ पर खुदगर्ज बनना ही बेहतर होता है। मृत्युंजय की बात पर महक बोली, मृत्युंजय हमारा ही परिवार है, अगर हम एक दूसरे से झगड़ने लगे तो ये परिवार परिवार कहाँ से होगा। मृत्युंजय मुँह बनाते हुए बोला, जितने ध्यान से तुम सब लोगों की बात सुनती हो इतनी ध्यान से मेरी बात क्यों नहीं सुनती? क्योंकि आपकी बातों में सिर्फ़ लड़ाई झगड़ा होता है, इसीलिए मैं आपकी बात नहीं सुनती, महक ने जाते हुए कहा। जिसे सुनकर मृत्युंजय महक के पल्लू को आगे झुककर पकड़कर खींचता है तो महक रुक जाती है और सिर घुमाकर मृत्युंजय की तरफ़ देखते हुए कहती है, क्या हुआ? मृत्युंजय महक की बात पर बोला, हम दोपहर को ऑडिटोरियम के लिए निकल रहे हैं, मुझे बिजनेसमैन ऑफ द ईयर के लिए नॉमिनेट किया गया है। जिसे सुन महक हैरानी से उसे देखते हुए बोली, और आपने इस बारे में मुझे बताया भी नहीं। जिसे सुन मृत्युंजय सोचने की एक्टिंग करते हुए बोला, क्या ये इतना इम्पोर्टेंट है? मृत्युंजय की बात पर महक अपना सिर नहीं में हिलाकर बोली, बिल्कुल नहीं, मेरा पति जब 14 साल का था तब से उसके पास मेडल की बरसात हो रही है, ट्रॉफी भी मिल रहे हैं, तो उसे इसकी कदर कहाँ से होगी। मृत्युंजय महक की आवाज में कटाक्ष को महसूस करके बोला, इसका मतलब मेरी प्यारी बीवी मेरे सारे आर्टिकल्स पढ़ती आ रही है। महक मृत्युंजय की बात पर मुस्कुराते हुए बोली, मैं आपको एक सीक्रेट बताऊं। मृत्युंजय अपना सिर हिलाते हुए बोला, मैं सुनना चाहता हूँ। आप सिद्धू के आइडियल हो, उसके पास आपके सारे अब तक के इंटरव्यू और सारे कंपनी के आर्टिकल हैं। महक ने जवाब दिया, जिसे सुनकर मृत्युंजय कैजुअल बोला, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, यंग जनरेशन मुझसे मोटिवेशन लेती है, तुम भी लिया करो, मेरी तरह बुद्धिमान हो जाओगी। महक मृत्युंजय की बात पर मुंह बनाते हुए बोली, सेल्फ ऑब्सेस्ड आदमी। मृत्युंजय महक के हाथ को पकड़कर बोला, चलो। इतना कहकर वो महक के साथ नीचे डाइनिंग टेबल की तरफ चला आता है। मृत्युंजय नीचे आता है तो देखता है विप्लव चुपचाप नाश्ता कर रहा था, जिसे देख मृत्युंजय अपनी कुर्सी पर बैठते हुए बोला, क्या सोच रहे हो वापी? मृत्युंजय की आवाज पर विप्लव उसकी तरफ देखते हुए बोला, हाँ मुझे आपसे कुछ बात करनी थी। मृत्युंजय आईब्रो चढ़ाते हुए बोला, क्या बात करनी थी? विप्लव अदिति की तरफ इशारा करते हुए बोला, 25 दिन बाद अदिति के नेशनल कंपटीशन है और सेम डेट पर एग्जाम भी है। जिसे सुनकर मृत्युंजय अदिति की तरफ देखते हुए बोला, क्या सोच रही हो अदिति? अदिति मृत्युंजय की बात पर टू मिनट सोचने के बाद बोली, मुझे कुछ आइडिया नहीं आ रहा, आजकल दिमाग को स्टोरेज फुल हो गया है, आप बताओ ना भाई। मृत्युंजय अदिति की बात पर बोला, नेशनल कंपटीशन का डेट में स्किप नहीं कर सकता, लेकिन एग्जाम तुम चाहो तो बाद में दे देना, मैं डीन से बात कर लूंगा। जिसे सुनकर अदिति उसे देखते हुए बोली, मुझे नहीं पढ़ना। रचना अदिति की बात पर बोली, क्या कहा तुमने? अदिति अपना सिर हिलाते हुए बोली, यस मॉम, मुझे नहीं पढ़ना। विप्लव अदिति की बात सुनकर बोला, तुम प्रैक्टिस पर ध्यान दो, बाकी तुम्हें चीटिंग करवाकर पास करवाने की जिम्मेदारी मेरी है। मृत्युंजय विप्लव को घूरते हुए बोला, क्या बकवास कर रहे हो तुम? विप्लव अपना सिर हिलाकर बोला, मैं बिल्कुल सही कह रहा हूँ भाई, मैं अदिति को चीटिंग करवाने में मदद करूंगा। पीताम्बर विप्लव की बात पर बोले, मेरे ख्याल से तुम्हें फैमिली बिजनेस ज्वाइन कर लेना चाहिए वापी। विप्लव पीताम्बर की बात पर अपनी मुट्ठी मजबूती से बंद कर छोड़ एक गहरी सांस भरकर बोला, ठीक है। विकल्प पीताम्बर की तरफ देखते हुए बोला, लेकिन बड़े पापा अभी वो सिर्फ 22 साल का है। पीताम्बर विकल्प की बात पर उसे देखते हुए बोले, तो क्या हुआ, अभी से सीखेगा तभी तो आगे आने वाले चुनौतियों का सामना कर पाएगा। पीताम्बर की बात पर विकल्प आगे और कुछ नहीं कहता और सब लोग अपने नाश्ते पर फोकस करने लगते हैं। ऋतिक का फार्म हाउस। ऋतिक गार्डन में बैठा धूप सेकते हुए कॉफी इंजॉय कर रहा था, तभी उसकी नजर बालकनी पर जाती है जहां प्रकृति ढीले से व्हाइट शर्ट पहने अंगड़ाई लेते हुए खड़ी थी। ऋतिक एक नजर उसे देखने के बाद आसपास देखता है जहां सारे बॉडीगार्ड एक्सरसाइज कर रहे थे और कुछ एक दूसरे की मदद कर रहे थे, लेकिन कोई भी बालकनी की तरफ नहीं देख रहा था। ऋतिक अपनी गन निकालकर बालकनी की तरफ शूट करता है तो प्रकृति के करीब फाइव मीटर की दूरी पर रखा गमला टूटते हुए नीचे जा गिरता है। अचानक गोली चलने की आवाज पर सारे बॉडीगार्ड्स उसकी तरफ देखने लगते हैं, वही प्रकृति डरी हुई नजरों से ऋतिक की तरफ देखने लगती है। ऋतिक अपने जैकेट को कवर करते हुए प्रकृति को इशारा करता है तो प्रकृति दांत पीसते हुए कमरे के अंदर चली जाती है। ऋतिक कॉफी के बगल में गन रखकर फिर से कॉफी पीने लगता है। सेल्वनर ऋतिक के पास आकर कहता है, आपने जो इन्फॉर्मेशन निकाली थी बिल्कुल सही है और वो उनके पास है। ऋतिक सेल्वनर की बात पर अपना सिर हिलाते हुए बोला, उसके साथ मीटिंग कंफर्म करो। उन लोगों ने हमारे माल को लाने से मना कर दिया है क्योंकि मिस्टर सारंग ने उनकी ट्रांसपोर्ट कंपनी से सारे प्रपोजल छीन लिए हैं, सेल्वन ने जवाब दिया। जिसे सुन ऋतिक उसे देखते हुए बोला, कभी कभी मिस्टर सारंग काफी जिद्दी आदमी हो जाता है यार, बिल्कुल बच्चे की तरह, इसलिए मैं सोच रहा था कि चलो हम ही चलते हैं वहाँ। सेल्वन ऋतिक की बात पर अपना सिर हिलाते हुए बोला, ठीक है, मैं टिकट बुक करूँ। ऋतिक सेल्वन की बात पर अपना सिर हिला देता है तो सेल्वन वहाँ से अपना फोन निकालते हुए दूसरी तरफ चला जाता है। सेल्वन जब एंट्रेंस गेट की तरफ पहुंचता है तब उसे एक जानी पहचानी आवाज सुनाई देती है। वो सिर उठाकर सामने देखता है जहां आलिया अंदर आने के लिए वॉचमैन से बहस कर रही थी। सेल्वन कुछ पल आलिया को देखने के बाद फोन अपने पॉकेट में डाल वहां पर आकर वॉचमैन से बोला, क्या हुआ? वॉचमैन आलिया की तरफ इशारा करते हुए बोला, अंदर आने की जिद कर रही है सर, जबकि इनके पास अपॉइंटमेंट भी नहीं है। सेल्वन वॉचमैन की बात पर आलिया की तरफ तशरीफ लेकर बोला, कौन हो आप और यहाँ पर किससे मिलना चाहती हो? आलिया बुरी तरीके से सेल्वन को घूरते हुए बोली, बड़े घर में रहकर खुद को बहुत बड़े अमीर समझते हो क्या? सेल्वन आलिया की बात पर वॉचमैन की तरफ देखते हुए बोला, कुछ पैसे देकर यहाँ से दफा करो, इसे एक भिखारन है। सेल्वन की बात पर वॉचमैन अपना सिर हिला देता है। वही आलिया सेल्वन की बात पर चिल्लाते हुए कहती है, अबे आंख के अंधे, तुझे नजर नहीं आता, इतने अच्छे कपड़े पहन रखे हैं मैंने, तुझे भिखारने लगती हूँ। सेल्वन आलिया की बात पर उसे घूरते हुए बोला, आजकल का ट्रेंड है, भिखारी लोग भी अच्छे कपड़े पहनते हैं, तो तुम बताओ किस इलाके से आई हो, अंधेरी, बांद्रा या जुहू? सेल्वन की बात पर आलिया अपने दांत पीसते हुए बोली, मेरा नाम आलिया झा है। सेल्वन कुछ पल सोचने के बाद बोला, झा फैमिली में किसी को भी यहाँ आना अलाउड नहीं है। आलिया सेल्वन की बात पर बोली, मुझे तुमसे नहीं, तुम्हारे उस गुंडे बॉस से मिलना है जिसने हमारे पूरे घर को तबाह करके रखा है। सेल्वन बिना किसी भाव के आलिया को देखते हुए बोला, गलती की सिर्फ सजा होती है, लेकिन तुम सब जिंदा हो, इतने में खुश क्यों नहीं रहते? आलिया सेल्वन की बात सुनकर बोली, ओ really, who are you, who is your boss? क्या तुम लोग खुद को बहुत बड़े राजा समझते हो जिन लोगों ने पूरी दुनिया का ठेका लेकर रखा है कि कौन सही है और कौन गलत? सेल्वन आलिया की बात पर बोला, यहाँ पर शोर करना बंद करो और जाओ यहाँ से, तुम्हें अंदर आने की परमिशन नहीं मिलेगी। आलिया सेल्वन की बात पर जोर जोर से चिल्लाते हुए बोली, प्रकृति प्रकृति दरवाजा खोलो। सेल्वन अपनी गन निकालकर आलिया पर तान देता है तो आलिया बड़ी बड़ी आंखों से गन को देखने लगती है। सेल्वन अपने एक एक शब्दों पर जोर देते हुए बोला, तुम्हें मारकर दफन कर दूंगा अगर एक बार भी आवाज तुम्हारे मुंह से निकली तो। आलिया सेल्वन की बात पर घबराई नजरों से उसे देखते हुए बोली, मुझे मेरी बहन से मिलना है। सेल्वन अपनी आंखें छोटी करके बोला, अच्छा इतने महीनों से कहाँ थे तुम लोग और आज अचानक बहन की याद आ गई। आलिया गेट को पकड़कर सेल्वन को देखते हुए बोली, मुझे अंदर आने दो। सेल्वन एक व्यंग भरी मुस्कान के साथ बोला, एक बार मैडम पर यकीन कर लूंगा लेकिन तुम पर कभी नहीं, आंखों से ही तुम्हारी हैवानियत नजर आती है, आखिर परवरिश तो अभिलाष झा की होना।
आलिया सेल्वना की बात पर गुस्से से बोली, तुम दो कौड़ी के गुंडे मेरी बहन को अगवा करके मुझे अंदर आने भी नहीं दे रहे हो, कीड़े पड़ेंगे तुम्हें। सेल्वना गुस्से से आलिया को घूरने लगा। पीछे से ऋतिक आते हुए बोला, किस बात की शोर हो रही है? ऋतिक को देखकर आलिया टू मिनट उसे ताड़ने के बाद ख्यालों को झटकते हुए सेल्वन से बोली, आ गया तुम्हारा दो कौड़ी का मालिक, बुलाओ मेरी बहन को, मुझे उससे मिलना है। ऋतिक एक नजर आलिया को देखने के बाद सेल्वन से बोला, प्रकृति की बड़ी बहन। सेल्वन अपना सिर हिलाते हुए आलिया को नफरत भरी नजर से घूरते हुए बोला, जी वही है। ऋतिक मुड़कर अंदर जाते हुए बोला, अंदर भेज दो इसे। सेल्वन ऋतिक की तरफ हताश नजरों से देखने के बाद वॉचमैन की तरफ देखकर बोला, इस पागल को अंदर भेजो, लेकिन बॉडीगार्ड इसके साथ रखना, चोर ही दिखती है शक्ल से। जिसे सुनकर आलिया सेल्वन को सुनाते हुए बोली, मैं शक्ल से चोर दिखती हूँ, तुम तो स्मगलर हो, खाने के लाले तुम्हें पड़ते हैं, इसीलिए तो इलीगल काम करते हो। सेल्वन सिर घुमाकर आलिया को बुरी तरीके से घूरते हुए बोला, डोंट वरी मैडम से मिल लो, उसके बाद तुमसे हिसाब बराबर करता हूँ। आलिया बुरी तरीके से सेल्वन को घूरते हुए अंदर की तरफ चली जाती है। आलिया ऋतिक के पीछे पीछे अंदर आती है, तब उसे सीढ़ियों से की शर्ट और प्लाजो में नीचे उतरती हुई प्रकृति दिख जाती है। पहाड़ जैसे ऋतिक के सामने होने के कारण प्रकृति की नजर आलिया पर नहीं गई थी। वो नीचे आकर ऋतिक को घूरते हुए बोली, तुम्हारी हिम्मत कैसे गोली चलाने की? ऋतिक प्रकृति को देखते हुए शांत आवाज में बोला, क्योंकि तुम काफी सेक्सी लग रही थी और सारे बॉडीगार्ड नीचे गार्डन में प्रैक्टिस कर रहे थे। प्रकृति ऋतिक की बात पर अपने दांत पीसकर बोली, ठरकी कहीं के। ऋतिक साइड हटकर आलिया की तरफ इशारा करते हुए बोला, तुम्हारी बहन आई है, मिल लो, मुझे जरूरी काम से रसिया जाना है। आलिया ऋतिक की बात पर उसकी तरफ देखते हुए बोली, तो मैं प्रकृति के साथ यहाँ रह सकती हूँ? क्यों तुम्हारे घर का राशन पानी खत्म हो गया है गरीबी के चलते? सेल्वन ने अंदर आते हुए कहा। प्रकृति सेल्वन को इग्नोर कर आलिया को कसकर गले लगाते हुए बोली, आप मुझसे मिलने आई हो, इस घर में मर्दों की शक्ल देख देख कर बोर हो गई थी मैं। आलिया प्रकृति के पीठ पर थपथपा कर उससे दूर होते हुए बोली, क्यों तेरी सास बहू साजिश वाली सास नहीं है क्या? ससुर भी नहीं है, देवर भी नहीं है? प्रकृति सेल्वन की तरफ इशारा करते हुए बोली, ये रहा मेरा देवर, बाहर और भी बहुत सारे। ऋतिक एक नजर प्रकृति को देखने के बाद आलिया की तरफ देखते हुए बोला, रह सकती हो, लेकिन ज्यादा दिमाग चलाने की जरूरत नहीं है। आलिया ऋतिक की बात पर उसे देखने लगी, जिस पर प्रकृति उसके जबड़े को पकड़ अपनी तरफ करते हुए बोली, जीजा है आपका, ठीक है, इस तरीके से घूरना बंद करो। आलिया प्रकृति की बात पर धीरे से बोली, सुना था गैंगस्टर काफी हॉट होते हैं, तेरा वाला सेक्सी एंड हॉट दोनों है यार। प्रकृति आलिया की बात पर ऋतिक की तरफ देखते हुए बोली, तुम कब जा रहे हो रसिया?
सेल्वना उसका जवाब देते हुए बोला, हम अभी शाम को निकल रहे हैं। प्रकृति अपना सिर हिला ऋतिक की तरफ इशारा करते हुए बोली, इसे किसी अच्छे से जगह में बंद करके रखना और हाँ, जब तक मेरी बहन यहाँ पर है ये यहाँ नहीं आना चाहिए। आलिया अजीब नजरों से प्रकृति को देखते हुए बोली, तुझे मुझसे इतनी इनसिक्योरिटी महसूस हो रही है? प्रकृति अपना सिर नहीं में हिलाकर बोली, इनसिक्योरिटी महसूस नहीं हो रही है, बल्कि आप मेरे पति पर खुल्लम खुल्ला डोरे डाल रही हो। आलिया प्रकृति की बात पर मुंह बनाकर ऋतिक की तरफ देखती है जो कि बिना उन पर ध्यान दिए ऊपर जा चुका था, जिसे देखते हुए आलिया प्रकृति से बोली, यार तेरा वाला तो बड़ा ठंडा है, लड़कियों की बात का जवाब ही नहीं देता। प्रकृति अपना सिर हिलाते हुए बोली, वो सिर्फ मेरी बात का जवाब देता है, बाकी सब उसके आगे मूर्ति हैं। बड़ा अनरोमांटिक आदमी है और उसका ये तार जैसा बॉडीगार्ड भी उसकी तरह लगता है। आलिया ने सेल्वन की तरफ इशारा करते हुए कहा। सेल्वन उसके पॉइंट को खुद पर महसूस कर टू मिनट घूरने के बाद इग्नोर करके बाहर की तरफ चला जाता है। प्रकृति सेल्वन के जाने के बाद आलिया के हाथ को पकड़कर बोली, आप बैग लेकर नहीं आई? आलिया अपना सिर नहीं में हिलाकर बोली, मेरा सारा सामान तेरे अपार्टमेंट में है, कोई बात नहीं, मैं बॉडीगार्ड से कहकर आपका सामान ले आऊंगी, फिलहाल के लिए आप मेरे साथ चलो, मुझे आपसे बहुत सारी बातें करनी है। प्रकृति ने आलिया को अपने साथ ले जाते हुए कहा, जिसे देखकर आलिया उसके साथ साथ चली जाती है। शाम का वक्त, ऑडिटोरियम, काफी सारे मीडिया और जर्नलिस्ट वहां पर आए हुए थे, एक से बढ़कर एक बिजनेसमैन जिन्हें नॉमिनेट किया गया था, इंडिया के अलग अलग जगह से वहां पर आए हुए थे। सभी लोग सारे बिजनेसमैन के फोटो क्लिक कर रहे थे जब वहां पर तीन गाड़ियां आकर रुकती हैं, जिसमें से रोल्स रॉयस से मृत्युंजय बाहर आता है तो सारी लाइमलाइट मृत्युंजय को मिल जाती है। उसके चेहरे के एक्सप्रेशंस बिल्कुल ठंडे थे। मृत्युंजय के बॉडीगार्ड सारे फोटोग्राफर्स को उनसे दूर रखने का काम कर रहे थे। जब मृत्युंजय अपना हाथ आगे बढ़ाता है तो सब लोग बेसब्री से मृत्युंजय के पार्टनर का वेट करने लगते हैं। महक थोड़ी सी नर्वस हुए मृत्युंजय के हाथ में हाथ देती है और बाहर आती है। उसने नेवी ब्लू कलर का सिंपल साड़ी अपने लिए प्रिपेयर किया था और हल्का लाइट मेकअप के साथ बालों को खुला छोड़े मांग में सिंदूर भर रखा था और गले पर उसकी मॉडर्न फैंसी मंगलसूत्र और हाथों में भरी हुई चूड़ियां थी। महक को देखते ही सभी लोगों की फोटो क्लिक करने लगते हैं। महक मृत्युंजय के हाथ को कसकर पकड़ लेती है तो मृत्युंजय उसे लेकर सीधा अंदर की तरफ अपने कदम बढ़ा देता है। मृत्युंजय महक के साथ आगे बढ़ता है कि एक जर्नलिस्ट मृत्युंजय से कहती है, मिस्टर सारन, कुछ दिन पहले आपका भाई का कार एक्सीडेंट हुआ और आप यहाँ अवार्ड लेने आए हैं, ये काफी अजीब नहीं लगता? मृत्युंजय के कदम रुक गए। महक उसकी तरफ देखने लगी तो मृत्युंजय उसे जर्नलिस्ट की तरफ अपनी नीली आंखों से घूरते हुए बोला, मेरे भाई के मौत का और इस अवार्ड का क्या लेना देना मोहतरमा। वो जर्नलिस्ट मृत्युंजय की बात पर बोली, हमारे सूत्रों से साफ पता चला था कि I don't care your fucking सूत्र, जितने पैसे मिले हैं ना उतना ही काम करो, मेरी पर्सनल लाइफ में घुसने की कोशिश मत करो। मृत्युंजय ने बड़े ही रूड अंदाज में उस जर्नलिस्ट को जवाब दिया। वो जर्नलिस्ट मृत्युंजय की बात पर गुस्से से बोली, मिस्टर सारंग अपनी पोजीशन का घमंड हो गया है, आपको पता भी है आप किसके साथ बदतमीजी कर रहे हो। मृत्युंजय उसे जर्नलिस्ट से कुछ कहता उससे पहले ऋतिक वहां आते हुए बोला, मिस महिमा आप किसी और पर महिमा बरसाइए, यहाँ पर आपका कोई काम नहीं है। बाकी शालीमार होटल रूम नंबर सेवन के बारे में आप तो क्या यहाँ पर सारे जर्नलिस्ट जानते हैं। ऋतिक की बात पर महिमा सेन उसे बुरी तरीके से घूरते हुए बोली, अब आप जैसे इलीगल धंधे वाले भी बिजनेसमैन होने लगे क्या? ऋतिक बिना किसी भाव के महिमा को देखते हुए बोला, हमें तो यहाँ पर नॉमिनेशंस के कारण आना पड़ा, आपको एक्स्ट्रा पैसे मिल रहे हैं हम लोगों को ट्रोल करने का। महिमा ऋतिक की बात पर उसे कुछ कहने के लिए आगे बढ़ती है, उससे पहले ही ऋतिक उसे इग्नोर करके मृत्युंजय की तरफ देखकर अंदर चलने का इशारा करता है तो मृत्युंजय महिमा को आंखें दिखाते हुए अंदर की तरफ चला जाता है। महक मृत्युंजय के साथ साथ चलते हुए बोले, ये क्या था? मृत्युंजय महक की बात पर बोला, सोशल गैदरिंग में ऐसे तमाशे होते रहते हैं, इसलिए या तो उनके सवाल को इग्नोर करो या फिर कुछ ऐसा जवाब दो कि उनकी जुबान बंद करो। और एक बात हमेशा याद रखना, आप उनको जवाब दोगे तो वो कुछ नया टॉपिक शुरू करेंगे। महक मृत्युंजय की बात पर ऋतिक की तरफ देखते हुए बोली, आप यहाँ पर क्या कर रहे हो भैया? ऋतिक मृत्युंजय की तरफ देखकर बोला, मैं रसिया निकल रहा हूँ। मृत्युंजय ऋतिक की बात पर अपना सिर हिलाकर बोला, ठीक है और मुझे अपडेट देते रहना। ऋतिक मृत्युंजय की बात पर महक की तरफ देखते हुए बोला, अपने पति को संभाल कर रखो, बीपी का गोली खिलाओ इन्हें। ऋतिक की बात पर महक मृत्युंजय की तरफ देखते हुए बोली, क्या आपको कोई बीमारी हो गई है? मृत्युंजय ऋतिक को घूरते हुए बोला, मेरी बीवी ऑलरेडी रोंदू है, उसे इस तरीके से कुछ भी कहकर डराना बंद करो। ऋतिक मृत्युंजय की बात पर छोटी सी मुस्कान के साथ महक की तरफ देखकर बोला, मजाक कर रहा था। महक ऋतिक की बात पर मुंह बना लेती है तो मृत्युंजय ऋतिक एक नजर मृत्युंजय को देखकर वहां से चला जाता है। ऋतिक के जाने के बाद मृत्युंजय महक को लेकर जाकर अपनी सीट पर बैठ जाता है। धीरे धीरे फंक्शन आगे बढ़ने लगता है। महक सब लोगों को बड़े ध्यान से देख रही थी और मृत्युंजय बड़े ध्यान से महक को देख रहा था। जब मृत्युंजय के नजरों की तपिश खुद पर महसूस कर महक सिर घुमा उसकी तरफ देखते हुए बोली, क्या देख रहे हैं आप मुझे? मृत्युंजय महक के उंगलियों में अपनी उंगली उलझाते हुए बोला, इस फंक्शन की खत्म होने के बाद क्या हम डिनर पर चले? महक अपना सिर नहीं में हिलाते हुए बोली, अगर मैं बाहर कुछ अजीबोगरीब खा लूंगी तो अवी की तबीयत खराब हो जाएगी। जिसे सुनकर मृत्युंजय महक को छेड़ते हुए बोला, इतना ख्याल तो तुम कभी अपने पति का नहीं रखती जबकि वो भी तुम्हारा दूध पीता है। मृत्युंजय की बात पर महक के गाल लाल हो जाते हैं और वो उसे आंखें दिखाते हुए कहती है, क्योंकि मेरा पति बड़ा हो गया है और वो दूध आराम से डाइजेस्ट कर लेता है। मृत्युंजय महक के गालों पर किस करते हुए बोला, तुम्हारे गाल मुझे हमेशा एक्साइटेड करते हैं। महक मृत्युंजय के सीने पर हाथ रखते हुए बोली, आपका दिमाग खराब है, यहाँ पर सारे कैमरों की नज़र हम पर है और आप मुझे किस कर रहे हो। जिसे सुनकर मृत्युंजय महक को देखते हुए बोला, क्यों तुम्हें शर्म आ रही है? महक मृत्युंजय से कुछ कहती उससे पहले ही उसका नाम अनाउंस होता है, लेकिन मृत्युंजय अभी भी महक को देख रहा था। महक मृत्युंजय से हाथ छुड़ाने की कोशिश करते हुए बोली, आपको स्टेज पर बुला रहे हैं। मृत्युंजय महक के हाथ को पकड़कर बोला, तुम मेरे साथ चलोगी। महक हैरानी से मृत्युंजय की तरफ देखने लगी, जिस पर मृत्युंजय उठकर अपने बिजनेस सूट का बटन लगाते हुए महक की तरफ हाथ बढ़ाता है तो महक उसके हाथ पर हाथ रख देती है। मृत्युंजय महक को लेकर अपने साथ स्टेज पर आ जाता है। मृत्युंजय को वहां पर बैठे एक सीनियर बिजनेसमैन अपने हाथों से अवार्ड देते हैं तो मृत्युंजय उसे लेकर महक के हाथ में दे देता है। महक उस अवार्ड को कसकर पकड़ लेती है। मृत्युंजय को कुछ कहने के लिए माइक देते हैं, जिस पर मृत्युंजय माइक लेकर सबकी तरफ देखते हुए अपनी बुलंद आवाज में बोला, आज मैं जिस मुकाम पर हूँ इसका श्रेय हमेशा से मेरी फैमिली और दोस्तों को जाता है, जिन्होंने हर राह पर मेरी मदद की। इसके अलावा और कुछ नहीं कहूँगा। इतना कहकर मृत्युंजय माइक वापस उसे होस्ट को दे देता है और महक के हाथ को पकड़कर स्टेज से नीचे आने लगता है, जिस पर होस्ट महक से कहता है, मिसेज सारंग, आप कुछ कहना चाहेंगी अपने पति के बारे में? महक नर्वसनेस में मृत्युंजय की तरफ देखने लगी तो मृत्युंजय महक से बोला, अच्छा टाइम है मेरी शिकायत करने की, देख लो। महक अपना सिर नहीं में हिलाते हुए बोली, मुझे कुछ नहीं कहना। जिसे सुनकर मृत्युंजय होस्ट से बोला, इंटरेस्टेड नहीं है। इतना कहकर मृत्युंजय महक को लेकर अपने साथ नीचे आ जाता है। इसी तरह समय धीरे धीरे बीत रहा था। वीर और खुशाली ने कोर्ट मैरिज कर लिया था और वीर ने मालती गोयनका को पुलिस के हवाले करवा दिया था और उन लोगों ने ऑर्फनेज से एक सिक्स महीने के बच्चे को गोद लिया था जिसे कोई रख कर चला गया था। अदिति का पूरा ध्यान अपनी प्रैक्टिस पर था। उसने नेशनल कंपटीशन जीतकर अपने फ्यूचर की तरफ कदम बढ़ा दिया था। बच्चे धीरे धीरे बड़े हो रहे थे। इसी तरह पाँच महीना निकल जाता है। इन पाँच महीना में बहुत कुछ बदल चुका था। अदिति वो अदिति नहीं थी जिसकी मासूमियत उसके चेहरे पर दिखती थी। आज वो लुई वटॉन ब्रांड के मॉडल थी, जहां तक पहुंचने में उसकी पूरी फैमिली, उसके फ्रेंड्स ने उसकी मदद की थी। सुबह का वक्त था। आज सारंग विला में एक छोटा फंक्शन था क्योंकि बच्चों की मुंह जुठाई हो रही थी। इतने वक्त में सुधांशु मुंबई नहीं आया था क्योंकि उसने डायरेक्ट अपना काम ज्वाइन किया था, इसलिए उसे घर आने का मौका ही नहीं मिल रहा था, लेकिन आज वो वापस आने वाला था। मीरा का नवा महीना शुरू हो गया था और जिसके एक हफ़्ते बाद रक्षाबंधन था। अब अदिति अपनी स्टडी प्राइवेट कर रही थी, सबकी लाइफ लगभग नॉर्मल हो चुकी थी, अभी तक कुणाल का अता पता नहीं था और ना ही विप्लव ने भाव्या के बारे में पता लगाने की कोशिश की थी। शिवांश और दीपांजलि सेम स्कूल की यूनिफॉर्म पहने दौड़ते हुए अंदर आते हैं, उनके पीछे वैदिक भी उनकी ही तरह यूनिफॉर्म पहने अपने हाथ में गिटार का बैग पकड़े अंदर आता है। शिवांश लिविंग रूम में बैठे अव्यक्त के पास जाकर उसे चॉकलेट दिखाते हुए बोला, आज इसे अभी चॉकलेट खाएगा। शिवांश के हाथ में चमक रही चॉकलेट को देख अव्यक्त हाथ आगे बढ़ाकर उसे पकड़ने की कोशिश करने लगता है तो शिवांश हाथ पीछे करते हुए कहता है, पहले तुम्हारी मुँह जुठाए आई होने दो, उसके बाद खाना। महक किचन से बाहर आते हुए शिवांश दीपांजलि और वैदिक की तरफ़ देखकर बोली, आप लोग जाकर कपड़े चेंज कर लो। फिर दीपांजलि की तरफ़ देखते हुए बोली, दीपा, तुम्हारे पापा ने तुम्हारे कपड़े भिजवा दिए हैं मेरे कमरे में हैं। दीपांजलि महक की बात पर अपना सिर हिला देती है और जल्दी से उनके कमरे की तरफ़ चली जाती है। महक अव्यक्त के पास आकर उसे अपनी गोद में उठाकर शिवांश और वैदिक की तरफ़ देखते हुए बोली, आप लोग भी जाओ, मैं अव्यक्त को रेडी कर देती हूँ। महक की बात पर दोनों अपना सिर हिला देते हैं और कमरे की तरफ़ चले जाते हैं। अदिति, विप्लव, विकल्प, फलक, रिया अंदर आते हैं। अदिति जल्दी से रचना के पास जा उल्टा खड़ी होकर बोली, मॉम मेरे बाल कैसे लग रहे हैं? रचना स्मृति को अपनी गोद में पकड़े अदिति के बाल की तरफ़ देखती है तो स्मृति जल्दी से हाथ बढ़ाकर उसके बाल को ज़ोर से खींच देती है। अदिति अपने बालों पर हाथ रखते हुए सिर घुमा स्मृति को घूरकर बोली, बदमाश लड़की, मेरे बाल क्यों खींच रही हो? वैशाली दूध का बोतल पकड़े किचन से बाहर आते हुए अदिति से बोली, काहे कि हमारी बेटी को तुम्हारा ये रंगीन बाल बिल्कुल पसंद नहीं आया। जिसे सुनकर अदिति छोटा सा मुंह बनाकर वैशाली की तरफ देखते हुए बोली, लेकिन ये तो अच्छे लग रहे हैं, मैंने डार्क ब्लू करवाए हैं और सजेस्ट किया था वापी ने। रिया अदिति की बात सुनकर बोली, इसीलिए मैंने पहले ही कहा था बैंगनी कलर करवाओ, लेकिन तुम्हें तो अपने वापी की सुननी थी, इसलिए देखो स्मृति को भी पसंद नहीं आए। अदिति रिया की बात पर स्मृति की तरफ देखते हुए बोली, रिया दीदी कह रही है, क्या सच है तुम्हें मेरे बाल अच्छे नहीं लगे? स्मृति अपने हाथ को आगे बढ़ाकर टटोलने लगती है तो अदिति अपने हाथ को स्मृति को दे देती है। स्मृति दूध के बोतल को वैशाली के हाथ से लेकर अदिति के हाथ में दे देती है। तभी उन सबको चौपर लैंड होने की आवाज़ सुनाई देने लगती है क्योंकि मृत्युंजय एक हफ्ते से बाहर था। चौपर लैंड होने की आवाज़ पर अदिति खुश होते हुए रचना से बोली, मॉम भाई आ गए। रचना अदिति की बात पर अपना सिर हिलाते हुए बोली, ठीक है, घर में फंक्शन है, उसके बेटे की मुंह जुठाई है, आएगा कैसे नहीं, तुम जाकर कपड़े चेंज कर लो। अदिति अपने हाथ में पकड़ा बैग विप्लव के हाथ में देते हुए बोली, वापी इसे मेरे कमरे में रख दो, मैं भाई से मिलकर आती हूँ। विप्लव अदिति के बाल को पकड़ते हुए बोला, क्यों क्यों मैं क्यों नहीं जाऊंगा, मैं भी जाऊंगा भाई से मिलने, तुम जाओ अपने बैग को रख कर आओ। अदिति विप्लव को मुक्का मारते हुए बोली, तुम्हें शर्म नहीं आती छोटी बच्ची पर हाथ उठाते हुए। विप्लव अपने पीठ को सहलाते हुए बोला, रोज पंचिंग बैग को मार मार कर तुम्हारे हाथ भी मर्दाना हो गए हैं, कितना दुख रहा है। अदिति विप्लव की बात को इग्नोर कर बैग विकल्प के हाथ में दे मासूम सा चेहरा बनाकर बोली, भाई प्लीज आप रख दो। विकल्प अदिति की बात पर अपना सिर हिलाते हुए बोला, ठीक है मैं रख देता हूँ। तभी वहां पर राजीव और रिद्धिमा भी आ जाते हैं। उनका बेटा रिदम भी अब सेवन महीने का हो चुका था। उसका बेटा बिल्कुल शांत और प्यारा सा था। अदिति राजीव की गोद से रिदम को लेकर बोली, मैं इसे लेकर जा रही हूँ। इतना कहकर अदिति घर से निकलते हुए हेलीपैड की तरफ अपने कदम बढ़ा देती है। उसके साथ विप्लव, फलक और रिया भी आ जाते हैं। अदिति के जाने के बाद राजीव वैशाली की तरफ देखते हुए बोला, तुम्हारी संगति में वो बिल्कुल तुम्हारी तरह हो गई है। वैशाली राजीव की बात पर बोली, तुम हमरे ऊपर काहे चढ़ रहे हो भाई, हमने नहीं कहा था उसको ऐसा रहने के लिए। अब वो बॉक्सिंग करती है तो आपको खुद डर लगता है, तो हम क्या कर सकते हैं इसमें। जिसे सुनकर राजीव अपनी आंखें छोटी करके बोला, तुमने देखा उसे आंधी की तरह आई, तूफान की तरह मेरी औलाद को लेकर चली गई, तो आपको भी चले जाना चाहिए था। उसके साथ साथ रिद्धिमा ने राजीव से कहा, जिसे सुनकर राजीव रिद्धिमा को घूरते हुए बोला, मैं तुम्हारा पति हूँ, तुम्हें मेरा साथ देना चाहिए। रिद्धिमा अपना सिर नहीं मैं हिलाकर बोली, आप बकवास कर रहे हो, इसलिए मुझे आपका साथ देने की कोई जरूरत नहीं है। उसके बाद स्मृति के पास जाकर उसे अपनी गोद में उठाते हुए बोली, हेलो स्मृति बेटा, आप कितनी प्यारी दिखती हो, मुझे ना बिल्कुल आपकी तरह प्यारी सी बेटी चाहिए। अमृत नीचे आते हुए बोला, बहू बना लो मेरी बेटी को, परमानेंट तुम्हारे पास चली जाएगी। राजीव अमृत की बात पर बोला, तू मजाक कर रहा है। अमृत राजीव की बात सुनकर बोला, तुझे क्या लगता है तू मजाक ही कर रहा है? राजीव ने कहा। जिस पर अमृत अपना सिर हिलाते हुए बोला, हाँ मैं मजाक कर रहा हूँ, तो दांत दिखाना बंद कर और चल तैयारी करते हैं। राजीव अपना सिर हिला देता है और वो लोग मंदिर की तरफ चले जाते हैं। सब उन्हें कंफ्यूजन में देखने लगते हैं। वैशाली थोड़ी तेज आवाज में अमृत से बोली, का चीज की तैयारी कर रहे हो, पंडित जी को तो आने दो। अमृत वैशाली की बात सुनकर बोला, सरप्राइज है, पंडित का कोई लेना देना नहीं है। उसकी बात सुनकर सभी लोग उसे देखने लगते हैं। इधर अदिति चौपा की तरफ आती है तो देखती है मृत्युंजय चौपा से बाहर आ रहा था और राघव भी उसके साथ ही था। अदिति अपने कदम उसकी तरफ बढ़ाते हुए बोली, भाई आपा। ये कहते हुए अदिति की आवाज उसके गले तक ही रह जाती है जब उसकी नजर मृत्युंजय के पीछे उतर रहे शख्स पर जाती है। सो, अभी कहानी जारी रहेगी। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सके। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।